नमस्कार, मैं रुचि और आप देख रहे हैं Khabar Connection. दिल्ली के महारौली में 27 वर्ष की युवती श्रद्धा वॉलकर के साथ हुई विभत्सता ने पूरे देश के इंसानों को सन्न और स्तब्ध करके रख दिया है। उसकी पहले निर्ममता के साथ हत्या की गई, उसके बाद उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े करके अलग अलग दिन इधर उधर फेंक दिया गया। हत्या का आरोपी जो श्रद्धा का लिव इन पार्टनर था, गिरफ्तार किया जा चुका है। श्रद्धा अकेली नहीं है। नारियों को पूजने वाले देश में अकेले नवंबर महीने में अभी तक इस तरह की पांच वारदात घट चुकी है। इसी दिल्ली के बदरपुर में एक 22 साल की लड़की आयुषी की पहले निर्ममता से पिटाई की गई और इसके बाद सीधे सीने में गोली मारकर हत्या करके लाश को ठिकाने लगाने के लिए लाल रंग के सूटकेस में बंद कर उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में यमुना एक्सप्रेसवे पर छोड़ दिया गया। आयुषी का अपराध अपनी पसंद का जीवन साथी चुनना था और इसके साथ यह वारदात अंजाम देने वाला आरोपी खुद उसका पिता है। तीसरी वारदात आजमगढ़ के पश्चिम पट्टी गांव की है, जहां दो वर्षों तक साथ रहने वाली साधना प्रजापति को छोड़कर जब उसका पार्टनर विदेश चला गया और इस बीच साधना के किसी और से शादी कर ली, तो आरोप है कि उसके कथित पूर्व प्रेमी प्रिंस यादव ने उसे वापस लाने में असफल रहने पर गला दबाकर हत्या कर दी और उसके बाद उसकी देह के पांच टुकड़े कर दिए, कटे हुए हाथ पांव कुएं में डाल दिए और सिर को गांव से करीब छह किलोमीटर दूर एक पोखरे में फेंक दिया। फिलहाल पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। Madhya Pradesh में इस तरह की दो घटनाएं घटी। जबलपुर में 25 साल की युवती शिल्पा झरिया की पहले गला काटकर हत्या कर दी गई। इसके बाद उसके तीन वीडियो शूट किए गए, जिसमें बिना किसी ग्लानि भाव के उसके हत्यारे कथित प्रेमी और अभिजीत पटीदार ने बाकायदा रनिंग कमेंट्री करते हुए बाबू स्वर्ग में फिर मिलेंगे का फेयरवेल संदेश भी रिकॉर्ड किया है। Madhya Pradesh के ही शहडोल में एक पति रामकिशोर पटेल ने कथित तौर पर अपनी पत्नी सरस्वती पटेल को जंगल में ले गया और कुल्हाड़ी से काट काट कर उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए, सिर और धड़ को अलग अलग जगहों पर दफना दिया। जघन्यता को भी शर्मिंदा करने वाली यह पांचों वारदात इसी नवंबर महीने की है। किसी भी सभ्य समाज के लिए एक के बाद एक घट रही यह वारदात चिंता का विषय होनी चाहिए। खुद के भीतर बढ़ रही सड़न के प्रति फिक्र और उससे निजात पाने की बेचैनी का कारण बनना चाहिए। देश भर में इसे लेकर एक बहस छिड़नी चाहिए कि आखिर यह हालात क्यों और कैसे आए। यह बर्बरता जिसका नतीजा है उस महिला विरोधी मानसिकता को दूर करने के उपायों की तलाश और जो इस तरह के पुरुष ढाल रही है उस परवरिश के तरीकों को पूरी तरह बदलने के कदम उठाने के लिए आम राय बनाई जानी चाहिए।